एक जन्वरी यानि नए साल की शुरुआद पूरा कालेंजर ही बदल जाएगा और इसी के साथ कुछ बदलाव भी होंगे कुछ नियम भी बदलेंगे जो कि आपकी जेब पर असर डाल सकते हैं नमस्काई मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं न्यूज 18 इंडिया ओरीजिनल अमूवन हर महिने की पहली तारीक से कुछ ना कुछ बदलाव होता है कोई भी नया रूल लागो होना हो तो अमूवन एक तारीक ही इसके लिए चुनी जाती है इसका कारण ये भी हो सकता है कि मन्थ एंड के बाद लोग बजट प्लानिंग, सेविंग या नई चेकलिस के शुरुआत किसी भी महिने की एक तारीक से ही करना पसंद करते हैं आये जानते हैं कि नए साल के पहले दिन यानि एक जनवरी दोहजार चौबिस से क्या-क्या बदलने वाला है और आपको क्या बदलाव दिखाई देंगे बैंक लॉकर एग्रिमेंट नौकरी पेशा लोग हो या बिजनेसमैन लोग अपनी कमाई बैंक में जमा करते हैं वहीं बात जरूरी काग्जातों की हो या जेवर गहनों की हो उनके लिए बैंक लॉकर का इस्तमाल किया जाता है क्योंकि घर में ज्यादा रकम या ज्यादा जूलरी रखना सेफ नहीं माला जाता है चोडी ना हो जाए इस डर से लोग कीमती चीजों को बैंक लॉकर में रखते थे अब ऐसे में आपके लिए ये जानना जरूरी है कि RBI यानि भारती रिजर्व बैंक ने बैंक लॉकर एग्रिमेंट को रिवाइस किया है बैंकों को बैंक लॉकर यूजर से संशोधित एग्रिमेंट पर साइन कराने के लिए 31 दिसंबर की समय सीमा तै की गई थी RBI ने कहा था कि जो ग्राहक डेडलाइन से पहले एग्रिमेंट को रिन्यू करने में विफल रहते हैं उन्हें प्रतिबंदों का सामना करना पड़ सकता है या सप्लिमेंटरी चार्ज चुकाना पड़ सकता है बैंक लॉकर से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए जल्द ही बैंक से संपर्क करने की सहला दी जाती है UPI पेमिंट बात उस सुविधा की जिसका इस्तमाल लोग लेन देन के लिए करने लगे है सबजी खरीदनी हो या कपड़े लोग UPI के जरिये पेमिंट करने लगे है एक जनवरी से NPCI यानि National Payments Corporation of India द्वारा Google पे Paytm और Phone Pay जैसे पेमिंट आप से उन UPI ID को बंद कर दिया जाएगा जिनका इस्तमाल पिछले एक साल या उससे ज्यादा समय से नहीं हुआ है SIM Card अब UPI का इस्तमाल करना है तो जाहिर सी बात है कि फोन में इंटरनेट भी होना चाहिए जिसके लिए फोन में SIM Card की जरूरत पड़ती है तो अब बात SIM Card की जैसे पहले लोगों को SIM लेने के लिए पेपर वर्क करना पड़ता था अब उसकी जगा Digital KYC की जरूरत होगी Department of Telecommunications के अनुसार एक जन्वरी से पेपर बेज़ Know Your Customer Process की जरूरत नहीं पड़ेगी बलकि Biometric Details देनी होगी आधार Card जैसा कि आप जानते ही होँगे कि KYC या Verification आधी के लिए बहुत जगों पर आधार Card की जरूरत पड़ती है ऐसे में आधार Card की बात करें तो 31 दिसंबर 2023 के बाद से आधार Card को ओनलाइन अबडेट कराने के लिए 50 रुपे का चार्च देना होगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में बताएं साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूले